कॉंग्रिस पार्टी की हालत आज ठीक उसी तरह है जिस तरह से एक दाश के पत्ती का घर तिनके की तरह गिर जाता है दरसल जिस तरह से कॉंग्रिस पार्टी के अंदर उथल पूथल मची हुई है और जिस तरह से पार्टी के सभी नेता भी अलग थलग पड़े वे उसे देखकर ऐसा लगता है कि कॉंग्रिस पार्टी आज पूरी तरह से भी कर चुकी है लेकिन अब तो गांधी परिवार के अंदर फूट देखने को मिल रहा है दरसल जिस तरह से देखने को मिल रहा है कि पार्टी के अंदर प्रियंका गांधी का राजनिती कद लगातार बढ़ता जा रहा है और राहूल गांधी प्रियंका के आगे फीके पड़ते वे नजरा रहे हैं सबसे बड़ी बात तो यहीं कि अब राहूल प्रियंका की सोच भी मेल नहीं खा रही जिसे देखकर ऐसा लगता है कि प्रियंका गांधी पूरी तरह से कॉंग्रिस की जिम्मेदारियों को समस्ते वे बहुत सोच समझ कर कदम भी उठा रही है और बयान भी दे रही है वहीं राहूल गांधी के अंदर अभी भी बहुत सारी चीजों की कमी देखने को मिल रही है अगर देखा जाए तो प्रियंका गांधी ने बिखरती हुई कॉंग्रिस पार्टी को संभाल लिया तो शायद कॉंग्रिस पार्टी तोबारा से उसी मजबूत स्थती में खड़ी ह हो जाएगी जो एक समय में मजबूती SPN 9 न्यूजरूम की रिपोर्ट